Hello friends, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट welcome है। My name is ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd year Zoology का फर्स्ट सेमेस्टर है कॉर्डेटा। और इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जामिनेशन paper के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। लगभग 40 वीडियोस हम कंप्लीट कर चुके हैं। दोस्तों, हमने स्टार्ट किया था स्नेक का चैप्टर और स्नेक के चैप्टर में मैं 3 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं, जिनमें एक वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो है identification of poisonous and non poisonous snake. Poisonous और नॉन पॉइजनस स्नेक यानी जो जहरीले सांप हैं और एक जहरीले नहीं हैं, उन दोनों को आप कैसे पहचानोगे, कैसे आप पहचानोगे poisonous and non poisonous snake को उनकी मॉर्फोलॉजी के बेस पर। उसके बाद आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो स्नेक का biting apparatus and biting mechanism, ये दोनों टॉपिक यानी कि इसी वीडियो के अंदर हम जो कवर करेंगे Biting Apparatus और Biting Mechanism, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। स्नेक के अंदर ये जो टॉपिक आता है ये एग्जाम paper में लगभग हर साल रिपीट होता है, लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो आज हम पढ़ेंगे स्नेक का Biting Apparatus और उसके बाद हम Biting Mechanism को पढ़ेंगे। दोस्तों, यहाँ पर अगर आपने अभी तक हमारा Telegram channel जो कि Bio Book tag के नाम से बना हुआ है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। सिंपली आपको एक टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, सर्च करना है Bio Book tag, Bio Book tag search करेंगे, हमारा टेलीग्राम का ग्रुप आपके सामने आ जाएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे ऑप्शन मिलेगा ज्वाइन का। ज्वाइन के ऑप्शन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और जो भी नोट्स होता है या किसी भी तरह की बीएससी की इन्फॉर्मेशन होती है मैं वहाँ तक आपको शेयर, शेयर कर देता हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए Biting Apparatus and Biting Mechanism of snake, यानी कि इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने वाले हैं स्नेक के Biting Apparatus के बारे में, उसके बाद हम पढ़ेंगे स्नेक के Biting Mechanism के बारे में। एग्जाम paper में जब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है 7.5 नंबर या 10 नंबर में लॉन्ग क्वेश्चन में ही पूछा जाता है। ये डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम पैटर्न कैसा है, 7.5 नंबर का भी हो सकता है और 10 नंबर का भी। और कई बार Biting Apparatus 3.5 नंबर में अलग से भी पूछा जाता है स्नेक का, और कई बार Biting Mechanism snake का अलग से 3.5 नंबर में पूछा जाता है। तो ये दोनों ही टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हालांकि लॉन्ग क्वेश्चन में जब भी पूछा जाए तो Biting Apparatus और Biting Mechanism दोनों को एक साथ आपको एक्सप्लेन करना होगा और साथ साथ आप नोट्स बनाकर चलेंगे, क्योंकि आप लोग पिछली 3 वीडियोस से, जैसा कि आप लोग जानते हैं स्नेक की 3 वीडियोस ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, तो वहां से आपको जितना भी बेसिक नॉलेज है स्नेक के बारे में, ऑफिडिया के जनरल कैरेक्टर्स यानी स्नेक के सभी जनरल कैरेक्टर्स को हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद इंडिया में पाए जाने वाले जितने भी स्नेक है ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद हमने डिस्कस किया स्नेक का आइडेंटिफिकेशन, कैसे आप पहचानेंगे कि कौन सा पॉइजनस है कौन सा नॉन पॉइजनस है, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हमारा जो टॉपिक आता है वो है स्नेक का Biting Apparatus और मैकेनिज्म, कि कैसे वो बाइट करता है, दंशन क्रिया जिसे कहा जाता है। तो डायग्राम आपको सबसे पहले इस डायग्राम की हेल्प से आप आसानी से पहचान सकते हैं स्नेक के, मतलब स्नेक की कौन-कौन से ऐसे Biting Apparatus होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हेल्प करती हैं Biting Mechanism में। इसके फैंग्स हैं, इसमें, इसमें पॉइजन ग्लैंड होता है, पॉइजन डक्ट है, या मसल्स हैं, या इसके अंदर बोन्स पाई जाती हैं। तो यहाँ पर बोन्स वाला जो सिस्टम है वो नेक्स्ट डायग्राम में हम डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर सिंपली हम Biting Apparatus को डिस्कस कर रहे हैं।
जब हम बोन्स वाला बनाएंगे तो वहाँ पर आपको Biting Mechanism में समझने में हेल्प करती हैं कि कैस कौन सी मसल्स जो होती है वो इनिशिएट करती हैं Biting Mechanism को, फिर कौन सा बोन्स आगे उसको पुश करता है, कैसे इसका माउथ ओपन होता है, ये सारा मैकेनिज्म हम Biting Apparatus के बाद डिस्कस करेंगे। तो नोट कीजिए, हेडिंग डाल लीजिए सबसे पहले Biting Apparatus और नीचे आपको हेडिंग डालना है इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में सिंपली आपको इतना लिखना है कि जैसा कि आप लोगों को पता है, अब ऐसा नहीं है, सबसे पहले आपको समझाना होगा पॉइजनस का मतलब। जैसे कि हम कहते हैं विनमस और पॉइजनस में क्या डिफ्रेंसिएशन है, ये भी आपको समझाना होगा। जैसे फॉर एग्जांपल कोई प्लांट है, कुछ जहरीले प्लांट होते हैं जिन्हें खा करके इंसान की मृत्यु हो जाती है, कुछ जहरीले एनिमल्स भी होते हैं जिन्हें खा करके इंसानों की मृत्यु हो जाती है, तो वो भी पॉइजनस हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई आपने ऐसा एनिमल या प्लांट आपने खा लिया है तो वो आपकी बॉडी में टॉक्सिक रिएक्शन कर, क्रिएट करेगा, जिसकी वजह से एलर्जी हो सकती है, चोकिंग होगा यानी घुटन होगी आपको, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो जाता है यानी कि सांस लेने में काफ़ी दिक्कत आने लगती है और फाइनली डेथ हो जाती है इंसान की। सो then ऐसे प्लांट को आप क्या कहेंगे? ऐसे एनिमल प्लांट को आप पॉइजनस प्लांट कहते हैं। अब एक होता है कि एक ऐसा एनिमल जो उसके पास एक स्पेशल टाइप का Apparatus है जिसकी हेल्प से वो क्या कर रहा है कि आपकी बॉडी के अंदर पॉइजन को इंजेक्ट कर रहा है, जहर को इंजेक्ट कर रहा है, तो ऐसे को हम बोलते हैं विनमस। ठीक है, ऐसे को हम बोलेंगे विनमस। और जैसे कि ऐसा हम देखते हैं स्नेक के अंदर, तो उस चीज़ में आपको डिफ्रेंशिएशन पता होनी चाहिए। तो इस लाइन में वही चीज़ आपको यहाँ पर लिखी गई है, नोट करेंगे, the venom and poison both are toxic in nature. Poison भी टॉक्सिक नेचर का होता है, विनम भी टॉक्सिक नेचर होता है। If eating a plant और एनिमल, जब हम किसी एनिमल और प्लांट को खाते हैं और its part cause toxic reaction, इसके जो पार्ट्स हैं हमारी बॉडी के अंदर टॉक्सिक रिएक्शन क्रिएट करता है, एलर्जी होती है, चोकिंग होती है यानी कि घुटन होती है हमें, एंड रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है, सांस लेने में काफ़ी बाधा उत्पन्न होती है, प्रॉब्लम होती है और डेथ हो जाती है फाइनली। तो सो then that plant और एनिमल is considered poisonous. उस एनिमल और प्लांट को हम क्या कंसिडर करेंगे कि ये पॉइजनस प्लांट या एनिमल है। If an animal has a special apparatus और स्ट्रक्चर, यदि किसी एनिमल्स के अंदर एक अलग से एक स्पेशल स्ट्रक्चर और एक फीचर्स पाया जा रहा है यानी Apparatus पाया जा रहा है टू इंजेक्ट टॉक्सिन, यानी कि जिससे कि वो अपना टॉक्सिन अपन तुम्हारी बॉडी के डायरेक्टली अंदर इंजेक्ट कर सके, तो उसे आप क्या कहेंगे, विनमस। ठीक है, if an animal has a special apparatus और structure to inject toxin in the body of the enemy, यानी अपने शत्रु की बॉडी के अंदर, it is called venomous. All the venomous poisonous snake have venomous apparatus. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं इंडिया में थ्री हंड्रेड थर्टी, तीन सौ तीस सांपों की प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से 69 जहरीली होती हैं, पॉइजनस होती हैं, और उनमें से भी लगभग 20 ऐसी हैं जो हाईली विनमस होती हैं, ज़्यादा ही जहरीली होती हैं, जिनके जहर मतलब जिन जो कि जिनका जहर आपकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट हो जाए तो लगभग आधे एक घंटे में इंसान की मृत्यु हो जाती है। तो यहाँ पर हमें देखना है विनमस स्नेक की लिस्ट को, जिसमें जो कि है 69, और जितने भी विनमस स्नेक हैं उनमें विनम, विनम Apparatus पाया जाता है। और तो यहाँ पर नोट करेंगे ऑल the venomous और poisonous snake have a Venomous venom apparatus in their heads, यानी कि उसके सर के अंदर, हेड के अंदर, which is not found in non venomous snake. ऐसे सांप जो कि जहरीले नहीं होते, जैसे फॉर एग्जांपल नेट्रिक्स पिस्केटर, जिसे हम पानी वाला सांप कहते हैं, तो उसके अंदर जो है विनम, विनम Apparatus नहीं होता, तो उसको हम कहेंगे non venomous snake. These apparatus include, इस Apparatus के अंदर क्या क्या आता है, यानी कि हमें क्या क्या एक्सप्लेन करना होगा बाइटिंग Apparatus के अंदर। सबसे पहला a pair of venom glands, जो कि एक पैराटॉइड, पैराटॉइड ग्लैंड का या फिर लेबियल ग्लैंड का एक मॉडिफिकेशन होता है, रूपांतरण होता है। नंबर सेकंड आता है देयर डक्ट्स, जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे, ये जो आप देख रहे हैं ग्रीन कलर का ये जो पूरा पोर्शन है, ये तो है पॉइजन ग्लैंड, ये स्क्वीज होता है। जब यहाँ पर Biting Mechanism पढ़ेंगे तो वो कैसे स्क्वीज होता है, यानी कि कैसे वो सिकुड़ जाता है, और फिर उसके बाद ये जो जहर है ये इसके डक्ट में आगे चलकर ये जो है डक्ट में ओपन होता है। तो इस डक्ट में कैसे ये जहर यहाँ तक आता है, फिर फैंग्स में कैसे आता है, और फिर फैंग्स जैसे ही आपकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट होगा, उसके फैंग्स से जो जहर है, पॉइजन है, वो आपकी बॉडी के अंदर रिलीज कर दिया जाता है सिंपली। सो डक्ट होती है और फैंग्स होता है। नंबर थर्ड फैंग्स और एसोसिएटेड मसल्स, यानी कि ये जो मसल्स होती हैं जो इससे जुड़ी हुई हैं इनके Biting Apparatus से, वो कैसे मदद करती हैं, वो चीज़ भी हम इसमें पढ़ने वाले हैं। तो चार चीज़ें इसमें फोकस करेंगे, एक तो वीनम ग्लैंड, दूसरा है डक्ट, तीसरा फैंग्स और एसोसिएटेड मसल्स। तो सबसे पहले आप वीनम ग्लैंड्स को एक्सप्लेन करेंगे, जिसमें आप लिखेंगे two sac like venom glands are situated on the either inner side of the upper jaw. ऊपरी जबड़े में आपको यहाँ पर दो ग्लैंड्स आपको दिखाई देंगे, ठीक है, सेक लाइक होती हैं। Venom gland are situated on the either और inner side of the upper jaw, ऊपरी जबड़े में, ठीक है। दूसरा point, below the eyes and somewhat behind them. दोस्तों ये आंखों के, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आंखों के आसपास भी होते हैं, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज हैं और डिफरेंट डिफरेंट वीनम होता है, यानी कि ऐसा नहीं है टॉक्सिसिटी भी डिफरेंट डिफरेंट होती है। मैंने आपको कहा कुछ स्नेक हाईली वीनमस होते हैं, कुछ थोड़े कम वीनमस होते हैं, जिनके काटने से लगभग आठ, आठ दस घंटे तक के टाइम मिल जाता है इंसान को कि वो अपना इलाज करा ले। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनका, जिनमें दो तीन घंटे या एक घंटे में ही इंसान की मृत्यु हो जाती है। इसमें कुछ जहरीले सांप की बात करें तो ब्लैक माम्बा अफ्रीका में पाया जाता है, तीस मिनट के अंदर इंसान की मृत्यु हो जाती है और निन्यानवे परसेंट ऐसा केस आता है कि मृत्यु हो ही जाती है, मतलब उसका इलाज पॉसिबल नहीं है। अगर आधे घंटे के अंदर अगर इलाज हुआ तो शायद बच सके, वरना जितने भी को भी काटा है ninety ninety percent, ninety nine percent इंसान की मृत्यु हुई हुई है। उसके बाद ये जो वीनम ग्लैंड्स होता है ये क्या है? वीनम ग्लैंड ही एक मॉडिफिकेशन है, जैसे कि सेलिवरी ग्लैंड, और ये जो जहर है यानी पॉइजन है, ये सेलिवा का ही एक मॉडिफिकेशन है। सो सुपीरियर लेबियल और पैटोइड ग्लैंड का ही ये मॉडिफिकेशन होता है वीनम ग्लैंड। ग्लैंड में भी स्मॉल, अब जैसे सी स्नेक है, समुद्री सांप है, उसमें ये जो ग्लैंड है वो स्मॉल हो सकता है। जो टेरेस्ट्रियल है, धरती पर रेंगने वाले, जैसे फॉर एग्जांपल वाइपर्स, उसमें ये बड़े होते हैं, वीनम ग्लैंड लार्ज होते हैं और ट्यूब्यूलर होते हैं, ठीक है। और ऐसा देखा जाता है वाइपर्स में। और डिफरेंट स्पीसीज में ये, ये जो साइज है, ये जो साइज होता है ये डिफरेंट होता है। वाइपर्स की भी डिफरेंट स्पीसीज होती हैं। सो अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए। सो फ्रेंड्स, Biting Apparatus के अंदर पॉइजन ग्लैंड को नोट करने के बाद नंबर सेकंड आप नोट करेंगे अपरेटस वीनम डक्ट। अब ये जो पॉइजन ग्लैंड होता है ये आगे चलकर ओपन होता है एक डक्ट में, एक पतली सी नैरो डक्ट में ओपन होती है जिसे हम बोलते हैं वीनम डक्ट। अब ये जो वीनम डक्ट होती है डायरेक्टली कहाँ पर ओपन होती है, फैंग के कैनाल में। जैसा कि आप लोग जानते हैं फैंग जो होता है वो सिरिंज की भांति होता है, इंजेक्शन की तरह। इसमें आप देखेंगे ये पतली सी कैनाल होती है जहाँ से पॉइजन जो विक्टम होता है उस जिसको ये स्नेक बाइट कर ले, यहीं से जहर जो होता है पॉइजन उसकी बॉडी के अंदर इंजेक्ट हो जाता है। तो वीनम डक्ट को भी आप नोट करेंगे, a narrow venom duct leads anteriorly from each venom glands. कहाँ से लीड्स होता है, यहाँ पर ये जो वीनम ग्लैंड्स होती है यहाँ से ये जो है सिरिंज तक, जैसा कि यहाँ पर इसका फैंग्स होता है यहाँ तक ये पहुँचाता है। ठीक है, फैंग्स के कैनाल के अंदर ये डक्ट ही इसको कनेक्ट करती है, या फिर आप इस तरह से भी इसको डिफाइन कर सकते हैं। ये जो वीनम डक्ट है आप इसको इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं। कई सारे स्टूडेंट बोलते हैं सर हिंदी में भी लिखवाइए, तो आप लोगों को पता होना चाहिए, आप अपने आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। आप लिख सकते हैं जो फैंग है, फैंग होता है और पॉइजन ग्लैंड, इन दोनों को कनेक्ट करने वाली जो बीच में डक्ट होती है उसी को कहा जाता है वीनम डक्ट। ठीक है, अपने अपने तरह से आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, आपको बस पता होना चाहिए कि कौन सा कनेक्शन कहाँ पे है, किसका क्या फंक्शन है। उसके बाद आप नोट करेंगे anteriorly from each venom glands to the base of venom fang. ये जो फैंग का बेस होता है ना, इसको हम सिथ बोलते हैं। यहाँ पर ये जो फैंग का बेस होता है उसको हम सिथ बोलते हैं। अब इस बेस पर ये जो कैनाल है इसके अंदर ये जाकर डक्ट ओपन हो जाती है। सो एंटर इनटू ग्रूव और कैनाल। देखिए दोस्तों, ग्रूव क्यों बोला गया और कैनाल क्यों बोला गया, क्योंकि ये जो फैंग होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, जिसमें आप देखेंगे एक तो होता है सोलिनोग्लाइफस, एक होता है प्रोटीरोग्लाइफस, एक होता है ओपिस्थोग्लाइफस। तो ये जो प्रोटीरोग्लाइफस होता है, ये मतलब ये दो ऐसे हैं, प्रोटीरोग्लाइफस और ओपिस्थोग्लाइफस, ये ऐसे होते हैं जो हिलते डुलते नहीं है, यानी कि अगर इनके फैंग्स जो होते हैं, अगर इनका माउथ ओपन हो या बंद हो तो ये हिलते डुलते नहीं है, एकदम स्थिर रहते हैं। लेकिन अगर आप देखें ये जो सोलेनोग्लाइफस होता है ये मूवेबल होता है, मतलब कि ये जो फैंग है ये जैसे ही ये माउथ बंद करेगा ये पैरेलली अरेंज, ये जाकर के पैरेलल हो जाएगा, मतलब कि जैसे ही माउथ बंद करेगा ये इसका जो फैंग है ये अंदर की तरफ इसके पैरेलली अरेंज हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, तो मतलब ये मूवेबल होता है, लेकिन ये दोनों टीथ अनमूवेबल होते हैं, मतलब ये मूवेबल नहीं होते। और ऊपर वाला जो सोलिनोग्लाइफस होता है ये मूवेबल होता है। ठीक है, यानी मूव कर सकता है इधर उधर। मूव कैसे करता है, जब माउथ ओपन करेगा तो ये पूरी तरीके से अटैकिंग पोजीशन में जैसे ही स्नेक आ जाता है ये पूरी तरीके से ओपन हो जाएगा। ठीक है, मतलब कि यहाँ से हट करके यहाँ पर आ जाएगा, लेकिन जैसे ही ये माउथ बंद करेगा ये अंदर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा पैरेलली। तो इस प्रकार से जैसा कि आप यहाँ पर देखा हमने कि पॉइजन ग्लैंड और फिर उसके बाद डक्ट और उसके बाद डायरेक्टली फैंग। अब हम फैंग्स को देखते हैं। Fangs are certain specialised teeth. दोस्तों दांतों का मॉडिफिकेशन ही फैंग है, मतलब फैंग कोई अलग से एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर नहीं है, ये दांतों का जो टीथ होती हैं उसी का एक मॉडिफिकेशन है, ठीक है। तो fangs are certain specialised teeth attach to maxillary bones. किससे अटैच रहता है फैंग? मैक्सिलरी बोन्स, ऊपर वाला जो अपर जोस होता है उसकी मैक्सिलरी बोन्स से ये अटैच रहता है और नीचे वाला तो मैंडिबल बोन होता है, ठीक है। So they are long, curved, sharp and pointed. अगर आप फैंग को देखोगे तो ये लंबी होती है, लॉन्ग होती है, शार्प होती है, कर्व्ड भी होती है और पॉइंटेड भी होती है, न्यूक्लिएटेड जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, यानी एकदम नोक की तरह होगा, दिखाई, दिखाई देगा, पॉइंटेड होती है। So they served are they serve as hypodermic needles for injecting venom into the body of victim. जैसा कि मैंने आपको बताया ये सिरिंज की तरह वर्क करती है, ठीक है, ये इंजेक्शन, इंजेक्शन की तरह वर्क करती है। यहाँ से पॉइजन इसके अंदर आता है और इसी फैंग से जैसे ही वो धंसा देगा, ये पूरा का पूरा जो जहर है, पॉइजन है, वो विक्टिम की बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर दिया जाता है। So when a functional fangs are lost और डैमेज, एक कंडीशन ऐसी आ जाती है कि जैसे ये फैंग सपोज करो टूट गया, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो इसके रिप्लेसमेंट में एक और फैंग्स आ जाता है, ठीक है, यानी कि इसकी जगह जो और भी फैंग्स होते हैं वो इसकी जगह ले लेते हैं। सो इस प्रकार से यहाँ पर लिखा है when a functional Fang, यानी कि फंक्शनल कौन सा होता है जिससे ये अटैक करेगा, जिससे ये बाइट करेगा। So when a functional fangs is lost और damage, it replaced by a one the one of the reserve fangs. जो फैंग्स रिजर्व रहते हैं, हालांकि इसमें दिखाया तो नहीं गया है, लेकिन ये यहाँ पर जो रिजर्व, रिजर्व्ड रहते हैं इस डायग्राम में शो नहीं किया गया है उस रिजर्व्ड फैंग को, लेकिन अगर सपोज करो ये टूट गया तो जो रिजर्व फैंग है वो इसकी जगह ले लेता है। On the basis of structure and positions three types of fangs occur in venomous snake. जहरीले सांपों के अंदर ये जो फैंग्स की स्ट्रक्चर होता है और पोजीशन होता है, इसके बेस पर थ्री टाइप्स के फैंग्स पाए जाते हैं। सबसे पहला है ए सोलेनोग्लाइफस। अगर आप इस वर्ड को स्प्लिट कर दें तो सोलेन का मतलब होता है पाइप और ग्लिफ का मतलब होता है होलो, यानी कि होलो पाइप की तरह, जैसा कि आप ये जो देख रहे हैं ये सोलेनोग्लाइफस होता है। ये जो मैंने ग्रीन कलर का रीजन बनाया हुआ है, ये एक तरीके से पूरा ये जो ग्रीन वाला पार्ट है ये पॉइजन को यहाँ पर डिनोट कर रहा है, ठीक है, ये पॉइजन को यहाँ पर शो कर रहा है। और इधर वाला ये तो पल्प कैविटी हो जाएगा, ये इसका यहाँ पर आप देखेंगे इनेमल हो जाएगा, ये डेंटाइन हो जाएगा, और ये जो जगह है ये दिखाई दे रहा है कि ये जहर यहाँ से पॉइजन जो है यहाँ से आता है, और ये डिस्चार्ज, ये डिस्चार्ज अपर्चर है, और यहाँ से इस अपर्चर से एंटर करेगा पॉइजन और इससे डिस्चार्ज होगा। तो सोलेनोग्लाइफस ये मूवेबल होता है, यानी कि अगर ये सपोज करो पूरी तरीके से मुंह खोल ले, यानी कि जैसे आप वाइपर्स में देखेंगे, वाइपर्स और रेटल स्नेक के अंदर इसी तरह का फैंग्स पाया जाता है। ये मूवेबल होता है, यानी हिल डुल सकता है। जैसे ये ओपन करेगा तो ये पूरी तरीके से अटैकिंग पोजीशन में आते ही ये पूरा खुल जाएगा, अंदर से ये खुल जाएगा। लेकिन जैसे ये माउथ को बंद करेगा, मैंने कहा ये अंदर की तरफ ये मूव करेगा और पैरेलली इसके अरेंज हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। So vipers and rattle snake, इसके इनमें लार्ज बड़ा सा एक फंक्शनल फैंग पाया जाता है। Occur front of the each maxillae, यानी मैक्सिली बोन्स पर ये जो है पाया जाता है और ये मूवेबल होता है। इतना पॉइंट आप याद रखेंगे। नंबर सेकंड है प्रोटीरोग्लाइफस। प्रोटीरो यानी फर्स्ट, कोबरा स्नेक के अंदर, क्रेट के अंदर, कोरल स्नेक के अंदर और सी स्नेक यानी समुद्री सांपों के अंदर प्रोटीरोग्लाइफस टाइप का टीथ यानी फैंग्स पाया जाता है, करेक्ट। ये फैंग्स जो होते हैं स्मॉल होते हैं और ग्रूव्ड होते हैं। ध्यान रखना, ग्रूव्ड का मतलब ये समझ लीजिए कि जैसे आप ये जो देख रहे हैं, ये तो पूरी तरीके से एक तरीके से पूरा पाइप के जैसा होता है, यानी कहीं से ओपन पार्ट नहीं होता, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे एक तरीके से ग्रूव में होता है, ठीक है। ये बेस हो जाएगा मैक्सिली के ऊपर जहाँ पर ये स्थित है, और इससे यहाँ से पॉइजन आया और ये ग्रूव आपको ये जो पूरा दिखाई दे रहा है खांच की तरह है और यहाँ से पॉइजन निकल जाएगा। ये जो आप देख रहे हैं ये ट्रांसफर सेक्शन है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हैं अगर आप इसको बीच से कट करेंगे तो इस तरह का ट्रांसफर सेक्शन आपको दिखाई दे पड़ेगा, जिसमें ये जो आपको कैनाल दिखाई देगी, ये जो आप देख रहे हैं ये वीनम कैनाल है, जिसमें पॉइजन, जहाँ से पॉइजन जो है विक्टिम की बॉडी के अंदर एंटर करता है। ये ये इनेमल है और ये पल्प कैविटी, ब्लू कलर वाली जो पूरा है ये पल्प कैविटी को शो कर रहा है। नंबर सी, प्रोटीरोग्लाइफस के बाद नंबर सी जो आ रहा है वो ओपिस्थोग्लाइफस होता है। ओपिस्थो, ये जो फैंग्स होते हैं ये भी स्मॉल होते हैं और ये मैक्सिली एंड इच ग्रूव्ड कहाँ पर लाई करते हैं, lie at the back of maxillae, maxillae के पीछे जस्ट ये लाई करते हैं, and each groove along its posterior border. दोस्तों यहाँ पर ये जो प्रोटीरो का मतलब फर्स्ट, ओपिस्थो का मतलब बिहाइंड, बाद में, ठीक है, ओपिस्थोग्लाइफस टाइप को होते हैं। ये ये दोनों के दोनों, इन दोनों फैंग्स की खास बात क्या है कि ये हिलते डुलते नहीं है, ये मूवेबल नहीं होते। लेकिन ये जो सोलिनोग्लाइफस होता है ये मूवेबल होता है, ये माउथ के ओपन और क्लोज होने पर एडजस्टमेंट एडजस्ट होता है, यानी जैसे माउथ ओपन हो गया, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। तो आप इसको फटाफट नोट कीजिए। सो गाइज, Biting Apparatus के अंदर थ्री पॉइंट्स हम कवर कर चुके हैं। अब हम डिस्कस करेंगे four point muscles. First point में हमने डिस्कस किया वीनम ग्लैंड के बारे में, सेकंड पॉइंट में हमने डिस्कस किया वीनम डक्ट के बारे में, और थर्ड पॉइंट पे हमने डिस्कस किया फैंग्स के बारे में और उनके टाइप्स के बारे में। ये फोर्थ पॉइंट बचा हुआ है मसल्स, जो कि हेल्प करता है Biting Mechanism में, बाइट करने में, यानी जब स्नेक बाइट करता है तो मसल्स सबसे पहले उसमें काम करती हैं, हेल्प करती हैं। तो ये थ्री टाइप्स की मेन मसल्स होती हैं जो इसमें काम करती हैं, इसमें पार्टिसिपेट करती हैं। नंबर फर्स्ट होती हैं डाइगेस्ट्रिक मसल्स।
ये जो डाइगेस्ट्रिक मसल्स होती हैं, ये जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है डाइगेस्ट्रिक मसल्स। क्वाड्रेट बोन्स के जस्ट बराबर में आपको दिखाई दे रहा होगा, रेड कलर से मैंने शो किया है। बेसिकली आपको ये दोनों डायग्राम्स हैं जो कि आपको एग्जामिनेशन paper में बनाना होगा। एक में आपको हल्का सा माउथ जो है ओपन करना होगा और एक में पूरी तरीके से ओपन करना होगा, ठीक है। इसमें हाफ ओपन है, इसमें कंप्लीटली ओपन है। ये ये बोन्स को शो कर रहा है, बोन्स के अरेंजमेंट, उनके पोजीशन को शो कर रहा है। और ये कंप्लीटली जब माउथ ओपन होता है तब बोन्स की क्या पोजीशन होती है, ये डायग्राम उस चीज़ को शो कर रहा है। तो दोनों दोनों ही डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अभी मैं आपको बताऊंगा। तो फिलहाल हम मसल्स के बारे में बात कर रहे थे। मसल्स इसमें थ्री टाइप्स की होती है। डाइगेस्ट्रिक मसल्स जो कि माउथ को ओपन करने में, यानी इनके जो जोज होता है उसको ओपन करने में। उसके बाद आती हैं एंटीरियर और पोस्टीरियर टेम्पोरलिस। स्पेशली ये जो डाइगेस्ट्रिक मसल्स और स्फिनोटेरिगोइड मसल्स, ये दोनों की दोनों ओपन करने में हेल्प करती हैं, सपोर्ट करती हैं। नंबर थर्ड पर जो आता है एंटीरियर और पोस्टीरियर टेम्पोरलिस, ये हेल्प करती हैं क्लोज होने में, यानी जब माउथ क्लोज होगा, बंद होगा, तब ये उनमें हेल्प करती हैं। तो हमने देखा थ्री टाइप की मेन मसल्स होती हैं जो कि Biting Mechanism में हेल्प करती हैं। अब मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करेंगे अब हम Biting Mechanism के बारे में, ठीक है। Apparatus खत्म, अब लास्ट पॉइंट बचता है Biting Mechanism, यानी दंशन क्रिया, कैसे सांप बाइट करता है। उसके लिए ये डायग्राम समझना बहुत ज़रूरी है और इनके बीच जो बोन्स हैं उनको भी समझना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों सबसे पहले इस डायग्राम को लेते हैं, डायग्राम नंबर ए। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, ये दो ऊपर, ये ऊपरी वाला जबड़ा है यानी अपर जोज, ये नीचे वाला जबड़ा है यानी लोअर जोज। इसमें आपको बेसिकली इस डायग्राम की प्रैक्टिस करनी है और एक एक बोन्स का नाम आपको याद होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर जितनी भी बोन्स आपको दिखाई दे रही हैं, सबसे पहले मैं कहाँ से स्टार्टिंग करेंगे और कैसे याद करेंगे, ये देखिए। सबसे पहले नीचे की तरफ ये जो बोन्स आपको दिखाई दे रही है, ये है मैंडिबल बोन्स। ये जो है लोअर जोस बना रही है, यानी निचले वाला जो जबड़ा है स्नेक का वो बना रही है, इसे हम बोलेंगे मैंडिबल बोन्स। उसके बाद यहाँ से देखिए स्टार्ट कीजिए, ये है क्वाड्रेट बोन्स, ठीक है। क्वाड्रेट बोन्स के जस्ट आगे की तरफ है स्क्वामोजल बोन्स, उसके आगे है पैराइटल बोन्स, उसके आगे है फ्रंटल, ठीक है, और उसके जस्ट आगे की तरफ प्री फ्रंटल, क्योंकि प्री मतलब आगे, पोस्ट मतलब पीछे, तो post frontal, pre pre frontal. उसके बाद ये है प्री मैक्सिला और ये है मैक्सिला। मैं हमने कहा मैक्सिला बोन्स पर ही फैंग्स अटैच रहते हैं, जुड़े रहते हैं। तो मैक्सिला के जस्ट आगे की तरफ जो होगा बोन्स उसे हम क्या कहेंगे, प्री मैक्सिला। पीछे रहेगा तो हम क्या बोलेंगे, पोस्ट मैक्सिला। तो इस तरह से सभी बोन्स के नाम याद होने चाहिए, इसे डायग्राम याद होना चाहिए। और ये जो बीच में दो बोन्स हैं, टेरेगोइड और एक्टोटेरेगोइड, ये दोनों बोन्स आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये मैकेनिज्म में हेल्प करते हैं। मैकेनिज्म में मेन रोल इन्हीं का होता है। तो देखिए किस तरह से मैकेनिज्म होता है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अब हम नीचे की तरफ चलते हैं। नीचे वाला जो डायग्राम है सेम सभी के सभी बोन्स है, लेकिन पोजीशन थोड़ी चेंज हुई है। ये पूरी तरीके से कंप्लीट ओपन माउथ है जिसमें आप देख रहे हैं ये जो यहाँ पर क्वाड्रेट बोन्स है वो एकदम सीधा हो चुका है। यहाँ पर थोड़ा ऑब्लिक था, तिरछा था, लेकिन यहाँ पर सीधा हो चुका है, जिससे कि निचला जो जबड़ा है वो और भी नीचे की तरफ खुल गया है, निचला जबड़ा पूरी तरीके से ओपन हो गया है। और ये डाइगेस्ट्रिक मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से हुआ है, करेक्ट। यहाँ पर मसल्स आप देख सकते हैं, ये है डाइगेस्ट्रिक मसल्स, और ये जो देख रहे हैं ये वाली जो मसल्स आपको दिखाई दे रही है इसे बोलेंगे एंटीरियर टेम्पोरलिस मसल्स, और ये जो आपको दिखाई दे रही है मसल्स यहाँ पर इसको हम बोलेंगे प्रोटेक्टर टेरिगोइड मसल्स, ठीक है। बाकी बोन्स के नाम मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बोन्स आपको अच्छे से याद करना है। टेलीग्राम पर मैं आपको इसका फोटो भी सेंड कर दूंगा, मतलब पिक जो है अच्छे से, उसको भी आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे। तो आइए समझते हैं biting mechanism. The biting mechanism is complete in three steps. Biting mechanism को हम स्नेक की थ्री स्टेप्स में कंप्लीट करेंगे। पहले स्टेप में स्नेक का माउथ ओपन होगा, जिसमें हमें पता होना चाहिए कि किसकी वजह से ओपन होता है, क्या होता है ऐसा कि माउथ ओपन हो जाता है। दूसरा point rotation of maxilla, third point closing of mouth. तो देखिए फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, digastric muscles contraction the lower the lower the mandible. देखिए दोस्तों सिंपली क्या होता है, देखिए ये जो आपको क्वाड्रेट बोन्स आपको दिखाई दे रहा है, इसके जस्ट पीछे की तरफ रेड कलर में आपको दिखाई दे रहा होगा। इस दोनों डायग्राम को यहाँ पर हमें कंपेयर करके बताना है, तभी हम समझ सकते हैं Biting Mechanism को। तो इसमें जो आपको दिखाई दे रहा है डाइगेस्ट्रिक मसल्स, ये कॉन्ट्रैक्ट करती है। इसके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये क्वाड्रेट बोन पुश होता है, जिसके कारण क्या होगा, ये सीधा हो जाएगा। सीधा होने से क्या होगा, ये जो नीचे वाली जो बोन्स आपको दिखाई दे रही है मैंडिबल बोन्स, ये एकदम नीचे की तरफ चली जाएगी, क्योंकि इसको धक्का लगता है नीचे की तरफ पुश हो जाएगी, जिससे कि अब क्या हुआ, माउथ ओपन हो गया, ठीक है, माउथ ओपन हुआ। दूसरे नंबर पर होता है रोटेशन ऑफ मैक्सिला। ये दूसरा मैकेनिज्म, दूसरा स्टेप है मैकेनिज्म का। इसमें क्या होता है, एज द माउथ ओपन, जैसे ही माउथ ओपन होता है क्या होगा, देखिए स्फीनोटेरिगोइड मसल्स कॉन्ट्रैक्ट, जो स्फीनोटेरिगोइड मसल्स है वो भी कॉन्ट्रैक्ट करती है। अब इससे क्या होगा, result forward movement of pterygoid and up pushing of the ectopterygoid, जिसके रिजल्ट जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, इसका result rotation of maxilla in in its own axis. चलिए इसको मैं आपको समझा देता हूं अच्छे से ताकि आप समझ जाएं। देखिए ये क्वाड्रेट मसल्स है, ये सॉरी ये क्वाड्रेट बोन है, ये, ये जैसे ही इसमें कॉन्ट्रैक्शन होगा ये नीचे की तरफ चले जाएंगे। अब क्या होगा, ये इसको आगे की तरफ पुश करेगा। ये जो एक्टोटेरिगोइड है और टेरिगोइड है, यहाँ पर देख सकते हैं ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इसको आगे पुश करेगा, धक्का देगा, ठीक है, क्योंकि जैसे ही ये सीधा होगा तो ये वाला जो भाग है ये आगे की तरफ पुश करेगा, जिससे कि अब ये जैसे ही आगे की तरफ पुश होगा तो ये आगे किससे जुड़ी हुई है, ये जो टेरिगोइड और एक्टोटेरिगोइड बोन है ये आगे जाकर के मैक्सिला से ही जुड़ी हुई है। इससे क्या होगा, जैसे ही मैक्सिला को तरफ आगे पुशिंग होगी ये रोटेट हो जाएगा, ठीक है।
जैसे ही ये रोटेट होगा अपने एक्सिस पर, ये जो पूरा फैंग्स है, ये जो फैंग्स, ये भी पूरी तरीके से वर्टिकली एकदम सीधा हो जाएगा, ठीक है। अब ये पूरी तरीके से बाइटिंग करने के लिए तैयार हो गया है और ये बाइट कर जाता है, ठीक है, तुरंत स्नेक बाइट कर देता है। अब देखिए जब बाइट कर लिया तो उसका काम खत्म हो गया, तो यानी कि नंबर थर्ड स्टेप आता है closing of mouth. Mouth close कैसे होता है? अब ये जो क्लोजिंग का जो मेथड है वो एकदम सिंपल है और थोड़ा रिवर्स है। इसमें क्या होगा, इसमें मैंने आपको कहा क्लोज करने में दो मसल्स होती हैं, एंटीरियर और पोस्टीरियर टेम्पोरलिस मसल्स और स्फिनोटेरिगोइड मसल्स। ये जो है हेल्प करती है माउथ के बंद होने में, माउथ के क्लोज होने में, ठीक है। और बाकी जो पूरा प्रोसेस होता है वो दोबारा से रिवर्स हो जाता है, यानी कि ये जो एक्टोटेरिगोइड मसल से पीछे की तरफ धक्का लगता है, जिससे कि क्या होगा, ये क्वाड्रेट मसल्स फिर दोबारा से, जैसे कि यहाँ पर सीधी थी, ये ऑब्लिक फिर दोबारा से तिरछी हो जाएगी और ये स्क्वामोजल फिर आगे की तरफ धक्का लगेगा, पैर, जो पैराइटल बोन्स है फिर दोबारा से, यानी कि ऊपर वाली बोन्स भी इसमें हेल्प कर रही हैं, फिर इसका माउथ जो है वो क्लोज हो जाता है। अब एक बात और भी मैंने आपको बताया था कि ये जो फैंग्स होते हैं कुछ में मूवेबल होते हैं, कुछ में मूवेबल नहीं होते। तो जिनमें मूवेबल होते हैं, ये जो फैंग्स होते हैं ये अंदर की तरफ, जैसे ये माउथ बंद करेगा ये अंदर की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, ठीक है। और जिनमें अब आपने, अब मैंने ये भी बताया था कि जिनमें मूवेबल नहीं होते उनमें क्या होता है बेसिकली, उनमें ये एकदम सीधे रहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से गाइज ये स्नेक का Biting Mechanism ख़त्म होता है और ये पूरा कंप्लीट होता है आपका Biting Mechanism. नेक्स्ट वीडियो में हम डेंटिशन का चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।